ईसा पूर्व छठी सदी में विश्व की प्रथम गणतंत्रात्मक व्यवस्था कहाँ थी? तो वैशाली में थी। विश्व का पहला गणतंत्र वैशाली में किसके द्वारा स्थापित किया गया था? तो लिच्छवी के द्वारा स्थापित किया गया था। बिंबिसार में किस राज्य से वैवाहिक संबंध स्थापित नहीं किया था? तो विदेह के साथ वैवाहिक संबंध जो है स्थापित नहीं किया था। राजकुमारी चल्हना कौन थी? तो यह जो है वज्जी लिच्छवी राजकुमारी थी। किस राजा ने व्यवहारिक नीति अपनाकर अपने राज्य की स्थिति मजबूत की? तो बिंबिसार ने की। अजातशत्रु के वंश का क्या नाम था? तो हर्यक जो है इसके वंश का नाम था। अजातशत्रु में अवंती के हमले से बचने के लिए किलाबंदी की थी। उसने वह किला कहाँ बनवाया था? तो उसने जो है यह किला राजगृह में बनवाया था। अजातशत्रु किस राज्य को पराजित नहीं कर सका? तो यह जो है अवंती को पराजित नहीं कर सका। मगध की प्रारंभिक प्रथम राजधानी कौन सी थी? तो गिरिव्रज थी, जिसको राजगृह कहते थे। किस शासक द्वारा सर्वप्रथम पाटलिपुत्र का राजधानी के रूप में चयन किया गया? तो उदयन के द्वारा जो है किया गया। उदयन के बाद मगध साम्राज्य पर किस राजवंश का शासन स्थापित हुआ? तो शिशुनाग वंश का जो है शासन स्थापित हुआ। किस मुगल सम्राट ने शिवम को एक राट कहा है? तो महापद्मानंद ने कहा है। मगध का कौन सा राजा सिकंदर महान का समकालीन था? तो घनानंद था। मगध में मौर्य वंश के शासन की स्थापना किसने की थी? तो चंद्रगुप्त मौर्य ने की थी। क्वेश्चन हमारा क्या है, बिहार का विभाजन किस वर्ष हुआ था? तो 15 नवंबर 2000 को बिहार का विभाजन हुआ था। क्षेत्रफल की दृष्टि से बिहार देश में कौन सा स्थान है? तो बिहार का देश में ग्यारहवां स्थान है। बिहार का शहरी क्षेत्र कितने वर्ग किलोमीटर में फैला है? तो एक हज़ार पंचानवे दशमलव चार नौ वर्ग किलोमीटर में फैला है। बिहार का ग्रामीण क्षेत्र कितने वर्ग किलोमीटर में फैला है? तो बानवे हज़ार दो सौ सत्तावन पॉइंट फाइव वन किलोमीटर में फैला है। बिहार की राजभाषा क्या है? तो हिंदी जो है बिहार की राजभाषा है। बिहार की वर्तमान में राजधानी है तो पटना जो है बिहार की राजधानी है। बिहार में गांवों की संख्या कितनी है? चौवालीस हज़ार आठ सौ चौहत्तर गांव हैं। वर्तमान में बिहार में विधानसभा सदस्यों की संख्या कितनी है? दो सौ बयालीस है। वर्तमान में बिहार विधान परिषद सदस्यों की संख्या कितनी है? तो पचहत्तर है। वर्तमान में चयनित लोकसभा सदस्यों की संख्या कितनी है? तो चालीस है। बिहार में सिंचाई का मुख्य साधन क्या है? तो नहरें हैं। बिहार राज्य के प्रथम मुख्यमंत्री कौन थे? तो डॉक्टर श्रीकृष्ण सिंह थे। बिहार प्रथम राज्यपाल कौन थे? जयराम दौलत राम थे। बिहार के प्रथम विधानसभा अध्यक्ष कौन थे? तो राम दयालु सिंह थे। बिहार में प्रकाशित होने वाला पहला हिंदी समाचार पत्र कौन था? तो बिहार बंधु था।
बिहार में किस वर्ष प्रथम हिंदी समाचार पत्र बिहार बंधु का प्रकाशन हुआ था? तो वर्ष 1872 में हुआ था। बिहार में प्रथम हिंदी दैनिक समाचार पत्र कौन सा था? तो सर्वहितैषी था। किस वर्ष बिहार में पहली बार हिंदी दैनिक समाचार पत्र प्रकाशित किया गया? तो 1880 में किया गया। बिहार का प्रथम अंग्रेजी दैनिक जागरण समाचार पत्र कौन सा था? तो बिहार हेराल्ड था। बिहार हेराल्ड समाचार पत्र का प्रकाशन किस वर्ष किया गया? तो वर्ष 1875 में किया गया। बिहार में देव मंदिर कहाँ स्थित है? औरंगाबाद में स्थित है। बिहार में किस स्थान पर महात्मा बुद्ध की प्रतिमा स्थापित की गई है? बोध गया में स्थापित की गई है। बिहार के किस स्थान में गुरु पर्व का आयोजन किया जाता है? तो पटना में जो है गुरु पर्व का आयोजन किया जाता है। बिहार की सबसे ऊंची पहाड़ी सोमेश्वर की ऊंचाई कितनी है? 880 मीटर है। वर्ष 1931 में बिहार में सोशलिस्ट पार्टी का गठन किसके कार्यकाल में किया गया था? तो लोकनायक जयप्रकाश नारायण के कार्यकाल में किया गया था। बिहार विधानसभा परिषद के प्रथम सभापति कौन थे? तो राजीव रंजन प्रसाद थे। बिहार के प्रथम न्यायाधीश कौन थे? तो सर एडवर्ड देव चैम्पस चामियार थे। बिहार की प्रथम महिला मुख्यमंत्री कौन थी? तो श्रीमती राबड़ी देवी थी। बिहार के प्रथम राज्यपाल कौन थे? तो जयराम दास दौलत राम थे। बिहार के प्रथम मुस्लिम मुख्यमंत्री कौन थे? तो अब्दुल गफूर थे। बिहार के प्रथम हरिजन मुख्यमंत्री कौन थे? तो भील पासवान शास्त्री थे। बिहार के प्रथम व्यक्ति जिन्होंने अशोक चक्र प्राप्त किया तो रणधीर वर्मा थे। बिहार में किस वर्ष प्रथम चीनी मिल लगाई गई थी? तो कब लगाई गई थी? 1904 में प्रथम चीनी मिल लगाई गई थी। बिहार के किस स्थान पर पहली चीनी मिल स्थापित की गई थी? तो मढ़ौरा में की गई थी। बिहार का प्रथम तेल शोधन कारखाना कौन सा है? कौन सा था? तो जो हमारा बरौली रिफाइनरी है। बिहार का प्रथम दूरदर्शन प्रसारण केंद्र अवस्थित है तो मुजफ्फरनगर में अवस्थित है। बिहार का प्रथम विज्ञान केंद्र कहाँ अवस्थित है? तो यह जो है श्री कृष्ण विज्ञान केंद्र पटना में अवस्थित है। बिहार का प्रथम स्टेडियम कौन सा है? तो कौन सा है? मोइन अली हक स्टेडियम पटना है। बिहार का प्रथम नृत्य भवन कौन सा था? तो भारतीय कला मंदिर पटना। किस वर्ष बिहार में पंचायती राज अधिनियम पारित किया गया? वर्ष उन्नीस सौ तिरानवे में किया गया। बिहार का महापर्व किसे कहा जाता है? तो छठ पर्व को कहा जाता है। किस व्यक्ति द्वारा बिहार में हिंदी को पथ प्रशस्त करने वाला अग्रिम व्यक्ति कहा गया? तो सदल मिश्र को कहा गया।
बिहार के किस व्यक्ति को भारत का राष्ट्र कवि कहा जाता है? तो रामधारी सिंह दिनकर को कहा जाता है। जनसंख्या की दृष्टि से 2011 के अनुसार बिहार का भारत में कौन सा स्थान है? तीसरा स्थान है। 2011 के बिहार का घनत्व कितना था? तो 1102 था। बिहार का न्यूनतम जनसंख्या घनत्व वाला जिला कौन सा है? तो कैमूर है। बिहार का सर्वाधिक साक्षरता वाला जिला कौन सा है? रोहतास है। बिहार का न्यूनतम साक्षरता वाला जिला कौन सा है? तो पूर्णिया है। बिहार में पुरुष साक्षरता कितने परसेंट है? तो कितना परसेंट है? 73.39 परसेंट है।